नमस्कार आप सभी का एक नए वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत हैं फ्रेंट्स जैसा कि हम सब को पता है कि आने वाले दिनों में करवा चौथ आने वाला है और करवा चौथ का व्रत महिलाएं अपने हस्बेंट की लंबी उम्र के लिए रखती हैं करवा चौथ का व्रत नेजला व्रत होता है मतलब कि इस व्रत में महिलाएं पूरे दिन बीना जल ग्रहर की व्रत रहती हैं तो ये एक कटिन व्रत होता है तो जो भी महिलाएं इस समय प्रेगनेंट हैं जिनकी अभी प्रेगनेंसी की जरनी चल रही है उनके लिए ये व्रत काफी मुस्किल होता है तो अभी जो भी महिलाएं प्रेगनेंट हैं वो काफी ज़्यादा वरिड रहती हैं चिंतित रहती हैं उनके मन में कई सारे सवाल आते हैं कि अभी इस समय उनको प्रेगनेंसी के दोरान करवा चौत का वरत रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए अगर रखना चाहिए तो कब रखना चाहिए कब नहीं रखना चाहिए अगर वो प्रेगनेंसी के समय करवा चौत का वरत रख रही हैं तो उनको क्या क्या प्रिकॉसन लेनी चाहिए क्या-क्या साधानियों के साथ इस प्रत को रखना चाहिए तो फ्रेंक्स इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाली हूँ कि प्रेगनेसी के दोरान कि महिलाओं को करवा चौध का ब्रत रखना चाहिए और कि महिलाओं को प्रेगनेसी के दौरान करवा चौध का ब्रत नहीं रखना चाहिए और अगर आप प्रेगनेसी के दौरान करवा चौध का ब्रत रख रही हैं तो आपको क्या-क्या प्रिकॉसंस लेकर क्या-क्या साधानी रख कर ये ब्रत रखना चाहिए ताकि आपको और आपके गर्ब में पल रहे बेबी को कोई भी प्रॉब्लम ना आए इसके साथ ही कुछ आपको टिप्स भी बताऊंगी जिसको आपको फॉलो करके पूरे ब्रत के दौरान आप हेल्दी और कमफर्टेवल रह सकती हैं तो फ्रेंट्स जो भी मेरी फीमेल फ्रेंट्स ये विडियो देख रही हैं मैं उनसे कहना चाहूंगी कि आप इस विडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारे मिल सके और इस विडियो को अपने फ्रेंट्स के साथ आप करवा चौत का प्रत रख सकती है या नहीं रख सकती है यह आपकी pregnancy की condition पर depend करता है पहली condition यह है कि अगर आपकी pregnancy normal conceive हुई है आपकी pregnancy में सब कुछ normal है आपको कोई भी precaution लेने के लिए नहीं कहा गया है तो आप pregnancy के दोरान कुछ precautions रख कर इस ब्रत को रख सकती है आपको कोई problem नहीं होगी तो वो कौन-कौन सी सावधानिया है कौन-कौन सी tips है उसको मैं आप सब को बता दे रही हूँ तो friends जैसा कि हम सब को पता है कि जब हम करवा चौत का ब्रत रखते हैं तो सुबह के टाइम में करी चार बजे हमें सर्गी खा कर ही इस ब्रत को रखना होता है तो हम सर्गी में कुछ ऐसी चीजे खाएं जिससे कि हमें पूरे दिन हमारी वाडी हाइडरेट रहे और इनर्जेटिक रहे तो उसमें हम कौन-कौन सी चीजे खा सकते हैं तो वो चीजे हैं कि सबसे पहले हमें दःही खाना चाहिए लस्य खाना चाहिए अगर हम दःही और लस्य का सेवन सर्गी के टाइम करते हैं तो पूरे दिन हमारी बोडी हाइडरेटर रहे गी और हमें यह प्यास नहीं लगेगी, इसके साथ हमें केला खाना चाहिए, सेफ खाना चाहिए और कुछ मेल्क से बनी हुई मिठाईया हमें खाने चाहिए जैसे कि छेना हो गया, रसुल्ला हो गया जो हाइ कलरीज मिठाईया होती है इससे क्या होगा जुबाइं ओर केला में बहुत ज्यादा इनर्जिक फ्रूक्त हिर्ट्स होता है वो तो च्यख़ घ्रन काने से हमें पूरे दिन दिन हमारी मेंञारी एमरी छोर्ड़ी में गळण होगा घ्रन केलरी में तो क्या अक्सर क्या होता है कि जब हम pregnancy के दोरान ब्रत रखते हैं या फिर बहुत ज्यादा देर तक भूखी रहते हैं तो हमें low BP की प्रॉबलम होती है और इससे हमें और हमारे पेट में पल रहे बेबी के लिए यह काफी जादा problematic हो सकता है तो इसलिए प्रेगनेंसी के समय जब आप करवा चौद का व्रत रखें तो सरगी के टाइम कुछ ऐसी चीजे जो कि मैंने आप सबों बताई वो चीजे खाले जिससे की पूरे दिन आपकी बॉड़ी हाइडरेटर रहेगी और इनेलजेटिक रहेगी तो ये चीजे आपको फॉलो करना चाहिए इसके साथी फेंस एक चीज और आपको करनी है कि जब आप ये प्रेकॉसन लेकर प्रेगनेंसी के समय करवा चौद का व्रत रखें तो पूरे दिन आपको क्या करना है कि आपको अपने बेवी की मुवमेंट को चेक करते रहना है क्योंकि प्रेगनेंसी में क्या होता है कि अगर हम कुछ नहीं खाते हैं या फिर भूखे रहते हैं तो बेवी का जो मुवमेंट होता है वो कम हो जाता है तो आप breath तो कर ही रही है इसके साथ साथ आपको ये भी साथ आने रखनी चाहिए कि आपको और आपके baby को भी कोई problem ना हो तो इसके साथ साथ आपको पूरी दिन जब तक कि आप ब्रत को तोड़ नहीं देते हैं तब तक आपको क्या करना है कि time to time आपको अपने baby की moment जो है वो चेक करनी है कि baby जो है वो proper moment कर रहा है कि नहीं जो normal दिनों में आपका baby moment करता है उस तरीके से baby moment कर रहा है कि नहीं अगर आपको लगता है कि normal दिनों की अपेक्छा में अभी कम हो रहा है या कुछ feel नहीं हो रहा है तो ये चीज आपको जरूर करने चाहिए ब्रत के समय अब फ्रेंग्स दूसरे कंडिसन की बात करते हैं कि आपको फ्रेगनेंसी के दोरान कब ब्रत नहीं रखना चाहिए कि कभी-कभी क्या होता है कि कई महिलाएं प्रेग्नेंसी जो है वो मेडिकल क्र्टिमेंट के द्वारद system करती है तो जब मेडिकल क्रोव करेंगे क्यों है टौक्टर 17 सारे संभान एक कई बार डौक्टर problem कॉमका मैं क्लिएं जादा आश्याम होगा जैयां आंबशीआ है। अगर आपको कोई भी प्रेंसी मेधिकल ट्रिट्मेंट के द्वारा नहीं हो गाओ या प्रेगनेंसी जो है वो मेडिकल ट्रेटमेंट के द्वारा कंसीब हुई है या फिर ब्लीरिंग होई है या फिर कुछ भी डॉक्टर ने आपको अडवाइज किया है तो भीना डॉक्टर की आपको प्रेगनेंसी में बिल्कुल भी कोई भी व्रत नहीं रखना चाहिए जब भ आपको ब्रत रखना हो आप अपने डॉक्टर से बात करें कि आपको किस प्रिकॉशन के साथ इस ब्रत को रखना चाहिए लेकिन मेरी तो यही एड़ाइज है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप बिल्कुल भी कोई भी ब्रत प्रेग्नेंसी में ना रख तो अगर आपको यह वीडियो यूजफुल लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा ज्यादा ज्यादा से एर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा